हेलो दोस्तों, मैं उमेश कुमार, आप देख रहे हैं IC news YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे पेटीएम से किस तरह से आप लोन भर सकते हैं Bajaj Auto Finance का। अगर आप Bajaj Auto Finance में अगर आपका लोन है तो आप कैसे पेटीएम से भर सकते हैं, जो मंथली का ईएमआई है आप पेटीएम से भर सकते हैं। कैसे आपको भरना है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। दोस्तों, अगर आप होम क्रेडिट का लोन अगर भरना चाहते हैं पेटीएम से तो इसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वीडियो को आप देख लेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं पेटीएम से Bajaj Auto Finance का कैसे लोन भरा जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम पेटीएम को लॉगिन कर लेंगे। तो देखिए पेटीएम लॉगिन हो चुका है, पेटीएम का डैशबोर्ड में आ चुके हैं। यहाँ पर सबसे नीचे आपको मोर का ऑप्शन दिखाई पड़ेगा, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लोन, लोन पे आपको क्लिक कर देना है। फिर सेलेक्ट योर लेंडर पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर Bajaj Auto Finance आप चेक कर लेंगे और उस पर आपको क्लिक करना है Bajaj Auto Finance पे। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको लोन पेमेंट मोड आपको ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कस्टमर आईडी के ज़रिए आप लोन का पेमेंट कर सकते हैं या लोन अकाउंट नंबर के ज़रिए, Mobile नंबर या प्रोविजनल आरसी नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर, इतना सारा चीज़ आपको दिया हुआ है। आप किसी एक को क्लिक करके आप लोन पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए हम लोन अकाउंट नंबर को हम क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए लोन अकाउंट नंबर यहाँ पर टाइप कर देंगे। आपको लोन अकाउंट नंबर सही सही टाइप करना है। उसके बाद गेट पेबल अमाउंट पे क्लिक करेंगे। गेट पेबल अमाउंट पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कंज्यूमर का डिटेल आ जाएगा। अमाउंट जितना डालना है आप टाइप कर दें अमाउंट में और प्रोसीड To पे कर देंगे। तो अमाउंट यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइप कर दिए हैं। प्रोसीड To पे पे क्लिक करेंगे। दोस्तों, अगर आपके पास प्रोमो कोड है तो आप अप्लाई प्रोमो कोड पे क्लिक करके आप प्रोमो कोड सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आपके पास है तो उससे आपको कैशबैक मिल जाएगा। चलिए हम प्रोसीड To पे पे क्लिक करते हैं।
उसके बाद हमको पेमेंट करना है। इसमें बहुत सारे ऑप्शन है, पेटीएम बैंक है, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग। तो हम नेट बैंकिंग से पेमेंट करेंगे। आप चाहे तो डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं पेमेंट। तो चलिए हम नेट बैंकिंग ओपन कर लेते हैं। एसबीआई बैंक का जो नेट बैंकिंग है लॉगिन कर लेते हैं। अपना आईडी पासवर्ड यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद अमाउंट आपको चेक करके कंफर्म कर लेंगे यहाँ पर। उसके बाद वन टाइम पासवर्ड मेरा रजिस्टर Mobile नंबर पे आ जाएगा, जो नेट बैंकिंग का जो रजिस्टर Mobile नंबर है एसबीआई बैंक का उसमें आ जाएगा। उसे हम टाइप कर देंगे और कंफर्म पे क्लिक करेंगे। तो देखिए ओटीपी हम टाइप कर दे रहे हैं और कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से ये पेमेंट है सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद ये रीडायरेक्ट होके ये पेटीएम वॉलेट में चला जाएगा। तो देखिए अभी प्रोसेसिंग हो रहा है यहाँ पर। तो इस तरह से आप देख सकते हैं जो पेटीएम के द्वारा मेरा जो लोन है वो पेमेंट हो चुका है, लोन ईएमआई पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि अपना लोन पेमेंट करना चाहते हैं तो इसी तरह से आप कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। अब बेल आइकन आप ज़रूर दबा लेंगे ताकि आपको नए नए अपडेट मिलते रहेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।